स्टेप और जिला पुलिस ने बदमाशों पर कसाश शकंजा 25 रुपे का इनामी बदमाश सुमित यादव धर्दब पूचा दो साल पहले मुख्या समेथ पांच लोगों को गोलियों से फूना स्टेप और मांसी धाना पुलिस को बड़ी काम्याभी हासिल हुई है पुलिस ने 25 रुपे के इनामी कोख्यात अप्राधी सुमित यादव को गिरफतार कर लिया है साथी साथ सुमित के चार साथी भी अवैध हतियार के साथ धर्द बोचे गए दरसल मांसी धाने के पुर्वू ठाटा गाउं में पिछले दिनों पूर्व मुख्या समेट चार लोगों की बेरहमी से हत्या हुई थी जिसमें सुमित यादव नामजद अभ्यूक्त बनाये गया था उसी मामले में लकतार गिरफतारी के लिए चापे मारी की जा रही थी इस इक्रम में पुलिस ने गुप्त सूचना के अधार पर टीम बना कर चापे मारी की और सुमित यादव को चौथम धानशेत्र के दमहारा दियारा से साथियों समेट धर्द बोचा खगडिया एसपी अमितेश कुमार ने कहा कि आरोपी पर मांसी धाने में हत्या जान से मारने की कोशिश चौथम धाने में आगजनी का मामला दर्च हुआ है कोख्याद सुमित यादव के गिरफतारी पर 25,000 का एनाम भी रखा गया है सुमित यादव नाम के एक अपराधी की तलाश थी जो की हत्या जैसे संगीन मामलों में फरार चल रहा था और आज जो है स्टीफ की टीम और खगडिया जिला पुलिस की टीम ने धामहरा दिया रहा जो की कत्यानी स्थान के पास मांसी खाना अंतरगत पड़ता है वहां से सुमित यादव नाम उसके चार अपराध कर्मी जो सहयोगी है उसको गिरफतारी की के है पुलिस द्वारा और इनके पास से जो अवैद समान बरामत है है तीन देशी पिस्टल, छे जिन्दा कार्थूस, चार खोक्या, तीन मुबाइल फोन और दू मोटर साइकल जो की चोरी का प्रतीत है फरवरी और मार्च के महीने में दो संगीन मामले हुए थे मांसी ठाना अंतर के ठाठा गाओं में जिसमें जो है कुल पांच हत्याई हुई थी पुलिस ने गिरफतार अपराधियों के पास से तीन देशी पिस्तॉल, छे जंदा कार्थूस, चार खोका, तीन मोबाइल और दो बाइक को बरामत किया पिलहाल मामले में सलिप्त बदमाशों का अपराधिक रिकॉर्ड खंगाला जा रहा है पंजाब केसरी टीवी के लिए खगाडिया सेमित के रिपोर्ट